हाँ तो यार तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं Dragon Ball Hakai के बारे में। और आज की इस वीडियो में बेसिकली मैं करने वाला हूँ Dragon Ball Hakai episode number 15 का रिव्यू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस इस कहानी का क्रेडिट जाता है हकाई इंग्लिश यूट्यूब चैनल को। डिस्क्रिप्शन में आप लोग को उनकी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो गाइस सबसे पहले पिछले चैप्टर्स का डिस्कशन कर लेते हैं। लास्ट चैप्टर्स में क्या हुआ था, हम लोग ने देखा था जो सेलेस्टियल मेजेस थे उन्होंने अपने एलिट सिक्सटीन भेजे थे अर्थ पे, अर्थ को तबाह करने के लिए एंड अर्थ से एनर्जी गैदर करने के लिए। इन सोलह में से दो मेंबर्स गए थे मास्टर रोशी की तरफ। मास्टर रोशी ने उन दोनों वॉरियर्स को काफी आराम से हरा दिया था। दो वॉरियर्स का पीछा कर रहे थे टीएन एंड चार्टसू, एंड टीएन और चार्टसू ने भी उन दोनों मेंबर्स को काफी आराम से हरा दिया था। सोलह में से चार मेंबर्स हार चुके हैं, लेकिन बारह मेंबर्स अभी भी अर्थ पे हैं जो अर्थ को तबाह करने के लिए रेडी हैं एंड अर्थ से एनर्जी गैदर करने के लिए भी रेडी हैं। अभी के एपिसोड 15 स्टार्ट होता है जिसका नाम है Krillin shows his true ability. Episode 15 start होता है प्लेनेट अर्थ के वेस्टर्न पार्ट से। क्रिलिन तीन एनिमीज का पीछा कर रहा था। वो तीनों एनिमीज वेस्टर्न सिटी पे जाके रुक जाते हैं। इस ग्रुप में एक लड़की थी, एक ड्वार्फ था, ड्वार्फ मीन्स बौना, और तीसरे के बारे में बात ना ही करे तो ठीक रहेगा। क्रिलिन कहीं और फाइट के लिए बोलता है। लड़की पूछती है पर ऐसा क्यों? क्रिलिन बोलता है यहाँ फाइट करने से सिटी अफेक्ट होगी। पर वो अगली सा क्रीचर बोलता है पर हमें इससे क्या? क्रिलिन डिसअपॉइंटेड होके कहता है मुझे लगा था तुम में थोड़ा बहुत ऑनर होगा। सरप्राइजिंगली वो ड्वार्फ बोलता है इन दोनों का नहीं पता पर मेरे अंदर ऑनर है, मेरे फाइट करने से तेरी सिटी को कोई नुकसान नहीं होगा। क्रिलिन ड्वार्फ को thanks बोलता है। वो अगली क्रीचर कहता है तुझे हमारे पीछे अकेले नहीं आना चाहिए था, तू वैसे भी है ही क्या, एक गंजा बौना। ये फ्रेज उस ड्वार्फ को गुस्सा दिला देता है। वो ड्वार्फ बोलता है इसके गंजा होने से तुझे क्या दिक्कत है? क्रीचर रिप्लाई करता है बकवास मत कर, हम दोनों इसको खत्म करने के लिए काफी है, तेरी मदद नहीं चाहिए। खैर मैं चला सिटी को डिस्ट्रॉय करने, थोड़ा मजे लेने। क्रिलिन चिल्ला के बोलता है नहीं। ऐसा बोल के क्रिलिन उस क्रीचर के पीछे जाता है, लेकिन बीच में आ जाता है वो ड्वार्फ। क्रिलिन उस ड्वार्फ पे बिना सोचे अटैक कर देता है, पर ड्वार्फ क्रिलिन के अटैक को ब्लॉक करके उसको एक किक करता है एंड बोलता है तेरा ओपोनेंट मैं हूँ। लड़की बोलती है क्या मैं ज्वाइन करूँ? ड्वार्फ बोलता है एक के सामने दो फेयर नहीं होगा। लड़की फिर रिप्लाई करती है जो भी हो। ऐसा बोल के लड़की एक बिल्डिंग के ऊपर बैठ जाती है फाइट को एंजॉय करने। क्रिलिन ड्वार्फ की तारीफ करता है एंड बोलता है तुम्हारे अंदर बहुत ऑनर है, तुम्हारे फ्रेंड्स के अंदर बिल्कुल भी ऑनर नहीं है, फिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? ड्वार्फ रिप्लाई करता है जो लॉ इस दुनिया को रूल करता है वो है स्ट्रॉन्गेस्ट, मतलब अगर हमारी पावर तुमसे ज्यादा है, हमारे पास राइट है तुम्हारे यूनिवर्स को अपना बनाने का। क्रिलिन डिसअपॉइंटिंगली बोलता है क्या बेकार सोच है, पहले मैं तुझे हराऊंगा फिर दूसरों के पीछे जाऊंगा। ड्वार्फ कहता है क्या तुझे लगता है ये इतना आसान होगा? ड्वार्फ अपना फाइटिंग स्टांस लेता है एंड बोलता है मैं हूँ गिलमर, वॉरियर मेज का शिष्य। Then Krillin खुद को इंट्रोड्यूस करता है मैं हूँ क्रिलिन, एक अर्थ वॉरियर। क्रिलिन अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है बट वो रुक जाता है because गिलमर ने दो की ब्लेड बना लिए थे जिनको वो चक्रम बोलता है। ये चक्रम किसी भी चीज को टच करके कट कर सकते हैं। क्रिलिन ऑब्जर्व करता है एंड बोलता है ये तो मेरे की इंसान का स्मॉलर वर्जन लगता है। गिलमर चार्ज करता है क्रिलिन पे। क्रिलिन उसके सारे अटैक्स को डॉच करता है। देन थोड़ी दूरी बना के उस पे कामेहामेहा वेव करता है। गिलमर एक चक्रम थ्रो करता है। चक्रम कामेहामेहा वेव को कट कर देता है। क्रिलिन की तरफ जा रहा होता है। लास्ट मोमेंट पे क्रिलिन उस चक्रम को डॉच करता है। गिलमर दूसरे चक्रम से क्रिलिन पे अटैक करने के लिए बढ़ता है। क्रिलिन काउंटर अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है पर जो पहले वाला चक्रम था वो वापस से क्रिलिन की तरफ घूम के आ रहा होता है। क्रिलिन उसको बेयरली डॉच कर पाता है। देन दोनों चक्रम गिलमर के हाथ में वापस आ जाते हैं। अगेन गिलमर काफी सारे अटैक्स ट्राई करता है क्रिलिन पे। क्रिलिन उसके सारे अटैक्स को डॉच करता है। अगेन गिलमर से थोड़ी दूरी बनाता है, एक की ब्लास्ट करता है गिलमर पे। गिलमर अगेन फिर से अपने चक्रम फेंक के मारता है एंड उस की ब्लास्ट को दो हिस्सों में काट देता है। की ब्लास्ट को काटने के बाद वो चक्रम लगने वाला था क्रिलिन को। क्रिलिन की बॉडी के बहुत पास से वो चक्रम निकलता है एंड क्रिलिन का पीछा करने लगता है। क्रिलिन भागता है सीधा गिलमर की तरफ। लास्ट मोमेंट पे क्रिलिन गिलमर के सामने से गायब हो जाता है। क्रिलिन को लगा था ये चक्रम गिलमर को ही हिट होगा बट ऐसा होता नहीं है। गिलमर काफी आराम से उस चक्रम को रोक लेता है। गिलमर कहता है क्या तुझे लगा था तू ऐसी ट्रिक से मुझे हरा देगा? क्रिलिन रिप्लाई करता है सोचा तो यही था। देन क्रिलिन नोटिस करता है सिटी का एक पार्ट डिस्ट्रॉय हो चुका है। गिलमर को लगता है शायद उसके साथी ने अटैक करना स्टार्ट कर दिया सिटी पे। क्रिलिन बोलता है मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, मुझे तुझे जल्दी हराना पड़ेगा। गिलमर रिप्लाई करता है अगर तेरे में इतना ही दम था तो हार मान ले। देन क्रिलिन एक्सप्लेन करता है वेल मैं अपनी पावर्स हाइड कर रहा था बिकॉज तुझे हराने के बाद मुझे बाकी दो से भी फाइट करना था और मैं अपनी एनर्जी लूज नहीं करना चाहता था। गिलमर शॉक्ड होके बोलता है तो तू अपनी पावर हाइड कर रहा था, क्या मजाक है। देन क्रिलिन अपना सबसे पावरफुल अटैक की इंसान प्रिपेयर करने लगता है। देन गिलमर ऑब्जर्व करता है ये तो मेरे चक्रम जैसा है। क्रिलिन बोलता है ये मेरी स्पेशल टेक्निक है, मेरा सबसे पावरफुल अटैक, इसको मैंने बनाया है। देन क्रिलिन गिलमर से एक डील करता है, तू स्ट्रॉन्गेस्ट रूल में बिलीव करता है ना, अगर मेरी टेक्निक ने तेरी टेक्निक को हरा दिया इसका मतलब मैं तुझसे स्ट्रॉन्ग हुआ, अगर ऐसा हुआ तो तू इस बैटल में हार मान लेगा। गिलमर हंस के बोलता है तू काफी मजेदार है, ठीक है, पर अगर मैं जीता तो तुझे मेरा सर्वेंट बनना पड़ेगा। क्रिलिन इस बात पे एग्री हो जाता है। देन क्रिलिन अपना किएनजान एंड गिलमर अपना चक्रम अटैक यूज करते हैं। दोनों अटैक आपस में कोलाइड हो जाते हैं। कुछ सेकंड बाद जो क्रिलिन का किएनजान होता है वो चक्रम को कट कर देता है। गिलमर को यकीन नहीं होता, वो बोलता है ये नहीं हो सकता, मैं हार गया। क्रिलिन अपनी विक्ट्री को सेलिब्रेट करता है, वो बोलता है मैं जीत गया, अभी तुम्हें यहाँ से जाना होगा। देन वो लड़की बिल्डिंग से उठ के दोनों की तरफ आती है एंड क्रिलिन को बोलती है मैंने ऐसा कुछ प्रॉमिस नहीं किया था, मैं ऐसा नहीं करने वाली। एंड गिलमर को बोलती है ये बकवास बंद कर और फाइट कंटिन्यू कर। गिलमर बोलता है नहीं लिटिया, मैंने प्रॉमिस किया था और मैं उसे पूरा करूंगा। लिटिया रिप्लाई करती है तू बेवकूफ है, अब मुझे इसे हराना पड़ेगा। क्रिलिन लिटिया की तारीफ करते हुए बोलता है तेरी पर्सनैलिटी अमेजिंग है। लिटिया कहती है तू भी बहुत अच्छा है, काफी मुश्किल है ऐसे बंदे को ढूंढना जो मुझे समझ सके, पर तेरे अंदर कुछ तो अलग है। ऐसा बोल के लिटिया क्रिलिन के क्लोज आने लगती है। क्रिलिन काफी एम्बेरस फील करने लगता है। लिटिया अपना सेडक्शन कंटिन्यू करते हुए बोलती बोलती है इस फाइट को यहीं खत्म करते हैं और यहाँ से कहीं दूर चलते हैं। क्रिलिन के माइंड में बस एक ही चीज चल रही थी कि वो इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर ले। लिटिया बोलती है क्या तुम मेरे साथ आना चाहोगे? क्रिलिन बोलता है हाँ बिल्कुल। लिटिया क्रिलिन को हग करती है एंड पूछती है क्या तुम अब इस सिटी की परवाह करते हो? क्रिलिन बोलता है नहीं। क्या तुम इस प्लेनेट को छोड़ के मेरे साथ चलोगे? क्रिलिन रिप्लाई करता है हाँ। क्या तुम अपनी वाइफ अपने घर को छोड़ दोगे? वाइफ वर्ड सुनते ही क्रिलिन होश में आ जाता है, मेरी वाइफ मेरी डॉटर, माफ करना पर मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। लिटिया सरप्राइज हो जाती है। क्रिलिन बोलता है सॉरी लेडी पर मुझे तुम्हारे साथ नहीं आना, जो भी इस सिटी को नुकसान पहुंचाएगा मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, चाहे वो तुम ही क्यों ना हो। गिलमर लिटिया से कहता है शायद तेरा स्पेल इस पे काम नहीं आया। क्रिलिन पूछता है तुम्हारा मतलब क्या है? देन गिलमर एक्सप्लेन करता है ये लिटिया की एबिलिटी है, वो दूसरों के माइंड को कंट्रोल करके अपने प्यार के जाल में उनको फंसा लेती है। क्रिलिन कहता है मतलब तू मेरा काट रही थी? लिटिया बोलती है हाँ, पर तुझ पे मेरा स्पेल वर्क नहीं करा, शायद तू अपनी फैमिली से बहुत प्यार करता है। वेल अब मैं तुझे नहीं हरा सकती, मैं हार मानती हूँ। देन क्रिलिन पूछता है अब तुम दोनों क्या करोगे? गिलमर रिप्लाई करता है हम दोनों वापस नहीं जा सकते, या तो मारे जाएंगे या फिर पनिश किए जाएंगे, हम इस सिचुएशन के खत्म होने का वेट करेंगे। क्रिलिन बोलता है अगर तुम लोग चाहो तो अर्थ पे हमारे साथ रह सकते हो। गिलमर रिप्लाई करता है तू सच में मस्त मौला है, हम तेरी लॉयलिटी और ऑनर को हमेशा याद रखेंगे। लिटिया बोलती है तेरी वाइफ बहुत लकी है। देन गिलमर लास्टली बोलता है हमारे जाने से पहले तुझे कुछ बातें जानना जरूरी है, ये बात तुम सभी लोग जानते हो, हम इस यूनिवर्स से नहीं है जो जेनो ने बनाए हैं। तुम्हें बस इन बारह यूनिवर्सेस के बारे में पता है जो जेनो के अंडर आते हैं, बट एक्चुअल में इस तरह के टोटल सात रेल्म होते हैं। मुझे बाकी किंगडम्स के बारे में नहीं पता, बट मैं जिस किंगडम से आया हूँ वो जाराट का है। हमारा किंगडम बहुत अच्छा था, पर तुम्हारे किंगडम को हासिल करने के चक्कर में जाराट इस किंगडम में आया और हार गया, एंड इसी वजह से हमारे किंगडम में केओस और डिस्ट्रक्शन होने लगा। जो वीक थे वो मर गए, जो स्ट्रॉन्ग थे वो बच गए, एंड इसी वजह से जाराट के एलिट मेंबर सेलेस्टियल मेजेस का एक ही गोल है, जाराट को वापस से जगाना और इस किंगडम पे कब्जा करना। क्रिलिन पूछता है अगर जाराट जाग गया तो क्या होगा? इसका जवाब देती है लिटिया। वो बोलती है पहली विजिट पे जाराट को बस इस किंगडम पे रूल करना था, पर जब उसने देखा यहाँ पर काउंटलेस मॉर्टल्स हैं, मे बी वो सब मॉर्टल्स और गॉड को खत्म करके फिर से सब कुछ शुरू करना चाहेगा। क्रिलिन पूछता है पर तुम ये सब मुझे क्यों बता रहे हो? गिलमर एक्सप्लेन करता है जैसा मैंने बताया मेरे किंगडम में जो वीक थे वो मर गए, जो स्ट्रॉन्ग थे वो बच गए। यही बात किंगडम के लिए भी लागू होगी, जो स्ट्रॉन्ग किंगडम होगा बस वही बचेगा। एंड हाँ, जो बाकी वॉरियर्स इस प्लेनेट पे बचे हैं वो मेरी तरह नहीं है, वो इस प्लेनेट को जरूर खत्म करना चाहेंगे। क्रिलिन बोलता है चिंता मत करो, मेरे दोस्त नहीं हारेंगे। गिलमर रिप्लाई करता है इंटरेस्टिंग, पर केयरफुल रहना, हमारी पावर उनके सामने कुछ नहीं है, तेरे लेवल की पावर को वो पलक झपकते ही खत्म कर सकते हैं। तुम्हारे पास छह महीने हैं, उसके बाद सेलेस्टियल मेजेस अपना असली प्लान तुम लोग के सामने लाएंगे। क्रिलिन इस इन्फॉर्मेशन के लिए उन दोनों को थैंक्स बोलता है। देन वो दोनों वॉरियर्स अर्थ छोड़ के चले जाते हैं। क्रिलिन बढ़ता है सिटी के उस पार्ट की तरफ जो डिस्ट्रॉयड हो चुका है एंड यहाँ पर आके चैप्टर 15 खत्म हो जाता है। गाइस अगेन काफी मजेदार चैप्टर था। एक और जी वॉरियर की हम लोग को अहमियत दिखाई गई। क्रिलिन ने यहाँ पर दो और वॉरियर को एलिमिनेट कर दिया, उनको अर्थ से जाने के लिए मजबूर कर दिया एंड इसको एक तरह से टेक्निकली हार ही बोलेंगे दोनों के लिए, बिकॉज क्रिलिन ने दोनों को हराया ही है यहाँ पर।
एक से उसने डील की थी वो जीता और दूसरे के जाल में नहीं फंसा। एंड एक बात इन दोनों वॉरियर्स ने यहाँ पर साफ कर दी है, जाते जाते इन्होंने बोला है जो बाकी एलिट मेंबर्स बचे हैं उनकी पावर बहुत ज्यादा है, क्रिलिन उनके लिए कुछ भी नहीं है। एंड अगर हम लोग रिमेनिंग जी वॉरियर्स की बात करें तो अभी बचे हैं Gohan and Piccolo. And obviously बात है गोहान और पिकोलो के लिए काफी स्ट्रॉन्ग एनिमी चाहिए, ऐसे एरे गेरे नहीं चाहिए। अभी देखने वाली बात यह होगी कि छह वॉरियर्स तो हार चुके हैं लेकिन दस अभी भी बचे हैं। क्रिलिन का रोल अभी भी शायद बचा है बिकॉज वो गया है उस अगली क्रीचर की तरफ। गाइस आप लोग कमेंट करके बताइए आप सभी को ये चैप्टर कैसा लगा एंड ये जो अगली सा क्रीचर है क्या वो क्रिलिन को टक्कर दे सकता है, क्या वो क्रिलिन को हरा सकता है। आज की वीडियो में बस इतना ही था। गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल करिए सब्सक्राइब। मिलता है वीडियो में, till then be good guys.